जय हिंद साथियों, आशा करता हूँ आप स्वस्थ होंगे और मस्त होंगे और UP Police की तैयारी कर रहे होंगे। अगर आपने फिजिकल अभी तक नहीं शुरू किया है तो ज़रूर कर दें साथियों। और आपके answer key को लेकर बड़े ही असमंजस में हैं साथी अपने कि ये answer key क्या फेक है। बहुत सारी वीडियो आपने देख रखी होंगी, बहुत सारे यूट्यूबर्स ये बता रहे हैं, बहुत सारे टीचर्स और यूट्यूबर्स बता रहे हैं कि ये answer key आपकी फेक थी। लेकिन साथियों, भर्ती बोर्ड ने भी जारी कर दिया नोटिस, जिसमें आपका स्पष्ट कर दिया है कि आपकी ये answer key फेक नहीं थी और आपकी result date भी एक तरीके से फिक्स कर दिया कि आपका रिजल्ट जब आएगा। काफ़ी दिनों से इंतजार चल रहा था कि रिजल्ट कब आएगा, तो अब result date फिक्स हो गई है, तो आपको भी अपना फिजिकल फिक्स कर लेना चाहिए कि आपका फिजिकल की तैयारी इतने दिनों में तैयार हो जाएगा। क्योंकि साथियों, आपकी जो पाँच किलोमीटर की रेस है, बॉयज़ के लिए बता रहा हूँ, तो आपको बिना प्रैक्टिस के करना बड़ा ही मुश्किल हो जाएगा। बिना प्रैक्टिस के भाई नहीं हो पाएगी, पहली बात। दूसरी बात, आपको फिजिकल का एक ही मौका मिलेगा, ये नहीं है कि बार बार मौका मिले। अगर आपका रिटर्न अच्छे नंबरों से क्वालिफाई है तो आप ज़रूर प्रैक्टिस करें अपनी रेस की। मैंने इसके लिए एक्सपेक्टेड कट ऑफ बता रखी हैं, उनके अनुसार भी देख सकते हैं, दूसरी वीडियो देख सकते हैं आप चैनल पर आकर। और अगर आपको खुद एनालाइज हो रहा होगा कि आपको फिजिकल के लिए बुला लिया जाएगा तो आप अपने ज़रूर तैयारी करें फिजिकल की। अब बात कर लें आपकी answer key की। answer key आपकी 30 अक्टूबर 2024 को प्रकाशित कर दी गई थी भर्ती बोर्ड की साइट पर, लेकिन कुछ लोगों का कहना है कि ये भर्ती बोर्ड की वेबसाइट पर अचानक या फिर कह सकते हैं फेक तरीके से आपको प्रकाशित की गई थी, लेकिन ऐसा कुछ नहीं था। भर्ती बोर्ड की निगरानी में ये प्रकाशित की गई थी। साथ ही साथ भर्ती बोर्ड ने नोटिस जारी नहीं किया, लेकिन भर्ती बोर्ड कभी-कभी हर चीज़ के लिए नोटिस जारी नहीं करता है, लेकिन अब स्पष्ट कर दिया है, जिसमें आपका स्पष्ट आप साइड में देख सकते हैं, इसमें लिखा हुआ है कि आपकी जो answer key है 30 अक्टूबर 2024 को प्रकाशित हुई थी और कब तक देखी जा सकती है ये भी क्लियर है। 9 नवंबर 9 नवंबर 2024 तक आप अपनी answer key देख सकते हैं। भर्ती बोर्ड की वेबसाइट पर आपको उपलब्ध रहेगी। भर्ती बोर्ड की वेबसाइट आपको पता ही है, U P P B P B dot G O V dot in, ये आपकी भर्ती बोर्ड की वेबसाइट है। दूसरी वेबसाइट आप देख सकते हैं, ये स्क्रीन पर आपको मैं दिखा रहा हूँ, इस पर भी आप देख सकते हैं और साथ ही साथ सरकारी रिजल्ट पर भी देख सकते हैं। तो आप इन तीनों साइडों पर आप जाके देखेंगे तो आपको answer key दिख जाएगी, क्योंकि अभी भर्ती बोर्ड की वेबसाइट पर लोड चल रहा है, जिसके कारण क्रश होने के कारण आपकी हटा दी गई थी साइड, अब दोबारा से अपलोड कर दी गई है, आप देख सकते हैं। और दूसरा क्वेश्चन था आपका, निरस्त प्रश्नों के आपको नंबर मिलेंगे कि नहीं। इसमें आपके नोटिस में स्पष्ट कर दिया है, नंबर दो देख सकते हैं इसमें कि आपका जो प्रश्न जो निरस्त हुए हैं वो संख्या नंबर संख्या नंबर छब्बीस उनहत्तर ऑब्लिक दो हज़ार नौ पवन कुमार अग्रिम हरि बनाम यूपीपीएससी के द्वारा जो आपकी प्रणाली है उसके अनुसार आपको निरस्त प्रश्नों के नंबर मिलेंगे, ये आप क्लियर कर लें। रिजल्ट की बात करें तो रिजल्ट भाई आपका नवंबर के तृतीय सप्ताह में जारी कर दिया जाएगा, ये आपका स्पष्ट इसमें दिया गया है। तृतीय सप्ताह का मतलब ये है आपका 20 तारीख तक आपका रिजल्ट जारी हो जाएगा भर्ती बोर्ड की वेबसाइट पर। आपको भर्ती बोर्ड की वेबसाइट पर ही देखना है। नंबर तीन की बात करें आपकी कि भाई आपके प्रश्न कितने कैंसिल हुए हैं। टोटल दसों पालियों में अगर आपके प्रश्न देखें तो 25 प्रश्न कैंसिल हुए हैं साथियों, और 29 प्रश्न ऐसे हैं जिनके एक से अधिक उत्तर हैं, मतलब दो उत्तर हैं किसी किसी के, किसी के तीन हैं, तो आपके वो भी सही नहीं माने जाएंगे। और 16 प्रश्न ऐसे हैं जिनके विकल्प चेंज किए गए हैं। कहने का मतलब है भर्ती बोर्ड ने पहले उसका आंसर ए दिया था, अब बी माना है, या फिर बी दिया था तो सी माना है। तो इस प्रकार आपके 16 प्रश्न ऐसे थे जिनके विकल्प चेंज हुए हैं। तो इस प्रकार की गलतियां होती हैं पेपरों में, सभी पेपरों में होती हैं। अगर ये answer key जारी की जा रही है, इसमें अगर कोई त्रुटि पाई जाती है तो भर्ती बोर्ड जांच करेगा अपनी और उसके लिए कमेटी बिठाएगा। जांच होने के बाद रिजल्ट फिर जारी किया जाएगा, इसीलिए रिजल्ट को आगे बढ़ाया गया है। लेकिन पहले देखा जाए तो पिछली सालों में और पिछली भर्तियों में देखा जाए तो आपका जब कट ऑफ आती थी और answer key आती थी फाइनल, उसके मध्य देखा जाए गैप तो पाँच से सात दिन का ही होता था। लेकिन इतना गैप क्यों किया गया है? इसी कारण किया गया है कि इस भर्ती को लेकर सजगता अधिक बरती जा रही है, क्योंकि भाई इस भर्ती पर सभी का फोकस है, कोई भी त्रुटि ना हो, इसलिए आपके रिजल्ट को नवंबर में किया गया है। नवंबर की 20 तारीख तक आपका रिजल्ट जारी कर दिया जाएगा। इसलिए आपको करना क्या है, फिर आपको फिजिकल का समय नहीं मिलेगा, इसलिए अपना फिजिकल भाई शुरू कर दें। किसी भी एक्सपेक्टेड कट ऑफ के चक्कर में ना पड़े, आपका ही प्रैक्टिस, आपकी ही प्रैक्टिस आपको आगे ले जाएगी। अगर आप फिजिकल में पास होते हैं तभी आप फाइनल कट ऑफ में आएंगे, इसीलिए आप अब इसे तैयारी शुरू कर दें साथियों। और इन्फॉर्मेशन प्राप्त करने के लिए चैनल को लाइक सब्सक्राइब जरूर करें साथियों। मेरे द्वारा भर्ती बोर्ड से सारी रिलेटिव न्यूज़ वगैरह आपको अपडेट मिलती रहेंगी, उसके लिए आप चैनल को लाइक सब्सक्राइब जरूर करें। जब तक आपका फाइनल सिलेक्शन ना हो जाए जब तक तो लाइक लाइक एंड सब्सक्राइब जरूर कर लें साथियों। उसके बाद भले ही आप अनसब्सक्राइब कर देना साथियों। तो मिलते हैं साथियों नेक्स्ट नई सूचना के साथ। जय हिंद, जय भारत।